जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Gurudev world exam study platform पर। तो हर भाई हर बहन का स्वागत है। यहाँ पर एक बड़ी खबर आप लोगों के लिए है, क्योंकि CTET का एडमिट कार्ड जारी हो चुका है और अब यहाँ पर BED वालों के लिए बड़ी खबर है कि उनका एडमिट कार्ड रोक दिया गया है। ऐसी यहाँ पर बहुत सारी खबरें हैं और आज के इस वीडियो में हम आपको कंफर्म करना चाहेंगे कि BED बीटीसी के जो CTET का पेपर है, यानी कि प्राइमरी का, उसको लेकर BED वालों के लिए डिजी लॉकर रिजल्ट आया है जो कि अमान्य दिखाया जा रहा है। तो वहीं पर CTET का एग्ज़ाम भी 20 तारीख को होने वाला है। आज आपका 15 तारीख है, यानी कि CTET का रिजल्ट और वो जो बदला गया है उसको चलते लेकर बच्चे काफ़ी परेशान हैं। अब यहाँ पर आपके एग्ज़ाम 2023 को लेकर मामला आ चुका है कि आपका एडमिट कार्ड किस तरह से रिलीज हो रहा है, क्योंकि BED वालों ने भी फॉर्म में प्राथमिक और उच्च प्राथमिक के लिए फॉर्म अप्लाई किया है। आपको बता दें कि सीबीएसई CTET 2023 का साल 2022 में CTET देने वाले अभ्यर्थियों का रिजल्ट को अमान्य दिखा रहा है और पेपर की परीक्षा इन्होंने BED के आधार पर दी थी। ऐसे नहीं बल्कि ज़िले के समेत सूबे में भी सैकड़ों अभ्यर्थी हैं। वहीं पर सीबीएसई के CTET 2023 की जो भी रिजल्ट है उसको लेकर मामला गंभीर हो चुका है और पेपर फर्स्ट की परीक्षा इन्होंने BED के आधार पर दी थी। ऐसे में एक बल्कि सब जो है कई अभ्यर्थी, सैकड़ों अभ्यर्थी बाहर हो चुके हैं। अब यहाँ पर बात आ रहा है कि क्या 2023 का CTET जिसमें प्राइमरी के लिए फॉर्म अप्लाई कर दिए हैं जो BED वाले हैं, उनका ऑलरेडी एडमिट कार्ड जारी होगा, तो क्या वो मान्य होंगे या फिर नहीं, इस बात को लेकर संशय बना हुआ है और कई तरह के आपको सोशल मीडिया पे खबरें देखने को मिल रही हैं। CTET में शामिल होने के लिए बड़ी संख्या में BED डिग्री धारकों ने फॉर्म को भरा हुआ। ऐसे में शिवम कुमार का कहना है कि लगातार अभ्यर्थी के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। प्राइमरी के लिए BED वालों को पहले परीक्षा में शामिल कराया गया, इस पर सैकड़ों अभ्यर्थी नियुक्ति भी पा चुके हैं। अब BED को प्राइमरी से मान्यता नहीं दी जा रही है और अभ्यर्थी रोहिणी संगीता समेत दर्जनों अभ्यर्थी ने कहा कि हम लोगों को CTET पेपर के लिए फॉर्म भरा हुआ है, अगर मान्यता नहीं है तो फॉर्म को क्यों भराया गया और जब पास करने वाले रिजल्ट अमान्य किए गए हैं तो हमारी परीक्षा कैसे ली जाएगी और अब तक इस पर कोई आदेश नहीं आया है। हमारा समय और पैसा दोनों बर्बाद गया है। अभ्यर्थियों का कहना है कि पहले हम तैयारी कर परीक्षा में बैठे, पास किए और अब नौकरी के जो प्रयासरत हैं उसमें हमारा समय बर्बाद गया। हमने कोचिंग किया, हमने समय बर्बाद किया, जो भी है पैसे भी बर्बाद किए, उसकी भरपाई कैसे हो पाएगी, इस बात को लेकर अभ्यर्थी काफ़ी खफा हुए हैं। हालांकि इन सब बातों को लेकर आपके क्या बयान है, आप अपने अपने विचार को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और वहीं पर रिजल्ट जो अमान्य किया गया है, हम सब ऐसे में कई जिसकी काफ़ी खामियां भुगत रहे हैं और काफ़ी बच्चे जो है परेशान भी हैं, इस बात को लेकर यहाँ पर भी पुष्टि की गई है और जल्द ही एक बहुत बड़ा देखने को खबर मिल सकता है आपको जो CTET है, यानी कि सीबीएसई के जरिए की एडमिट कार्ड, हालांकि इसने मेंशन किया है कि दो दिन पहले ही जारी होगा, यानी कि 18 तारीख का आपका एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा, 20 तारीख को आपको रिजल्ट है, सॉरी आपका एग्ज़ाम है। तो इस तरह से आपको क्लियर होगा 18 तारीख को क्या आपको प्राइमरी का एग्ज़ाम देने दिया जाएगा BED धारियों को या फिर नहीं, ये तो देखने वाली बात है और एडमिट कार्ड इशू होने के बाद ही ये सब हो पाएगा।
और जो भी आपके प्रॉब्लम है, आप जो भी जिस समस्या से जूझ रहे हैं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करें। आगे हम अपडेट आपको देते रहेंगे और इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि आपकी समस्याएं आगे तक पहुंच सकें और आपके लिए कुछ उपयोगी काम हो सके। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, गुड बाय। आप सभी सुखी और स्वस्थ रहें।